बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक रिसेंटली जो मेरी नॉलेज में आप समझ लें या एक अंडरस्टैंडिंग में कंट्रीब्यूशन हुई थी सर फ़ाइज़ की तरफ से, उन्होंने बहुत ही इंटरेस्टिंग एक इस्लाम और साइकोलॉजी या पेरेंटिंग को लिंक किया था with regards to the impact of construction on children. और it was fascinating, it was fascinating इतनी ज़बरदस्त तरीके से, क्योंकि दीन में आपको पता है कि बेशुमार जगह में कुरान में मेंशन किया गया है कि तुम्हारा कमरा और तुम्हारे बच्चों का कमरा या तुम्हारा घर या तुम्हारे बच्चों का घर, या इस तरीके से बच्चों का मतलब कि आप अपने माँ बाप के घर आप जा रहे हैं या तुम्हारी बीवियों का कमरा, इस तरीके से बात की गई है, जो एक डिमार्केशन है, जो कि एक कैटेगरीज हमें दी गई हैं। हुजरे होते थे और आपको पता है उनके हिसाब से कहा जाता था कि जैसे कि अपनी एक एरिया होएगा, एक प्राइवेट एरिया होएगा, तो वो अपना आपका अलग है, तो अपनी बीवियों का है, तो इस तरीके से बच्चों का है। और इस तरीके से हमारे पास बेशुमार दीन के हवाले से कहीं ना कहीं हमें नज़र आती है गाइडलाइन अल्लाह की तरफ से कि how we are supposed to design our house. हम उसके हिसाब से चलते नहीं हैं। हमने तो देख लिया जी डिज़ाइन अच्छा लग गया हमें कोई मैगज़ीन में, या किसी के घर गए तो वहाँ देख लिया, या मूवी में कोई देख लिया, या एक जनरल अंडरस्टैंडिंग है, या हमें लगता है कि हमारी जेब जितनी इजाज़त देती है, और हम कुछ चीज़ों में जहाँ के फ़िज़ूल खर्ची कर देते हैं थिंकिंग कि हमारी ज़रूरत है, not knowing कि ज़रूरत ज़्यादा किसी और चीज़ की है, और वहीं हमारी जो lack of understanding of religion या lack of understanding of psychology आ जाती है, और उसके असरात बच्चों पे आ रहे होते हैं, क्योंकि बाद में माँ बाप ही रो पिट रहे होते हैं, स्पेशली कोविड के टाइम में, क्योंकि बच्चे ज़्यादा घर पे हैं, हस्बैंड्स भी घर पे हैं, बीवियाँ भी घर पे हैं, तो वो एस्केप जो हमारे पास था कि स्कूल चले गए, ऑफिस चले गए, वो नहीं है। तो हम घरों को भी अगर हमने हॉस्टल ही बनाया हुआ था जहाँ सारे भाग जाते थे, सुबह उठते साथ ही नाश्ता किया और गए, और नाश्ता भी कम कम नहीं किया, लेकिन वो जो भाग जाते थे वो अब हमारे पास ऑप्शन नहीं अवेलेबल या बहुत कम अवेलेबल है। तो उसके जो असरात अब ज़्यादा खुल खुल के जो अब नज़र आ रहे हैं वो पहले नहीं थे। तो इस पर जब आ, सर ने हमें वो ज़रा एक लिंक जो एक कनेक्शन हमें दिया कि कैसे पेरेंटिंग पे असरात आ रहे हैं और उसकी वजह से बेशुमार इश्यूज़ जो हमारे तक जो एक बेसिकली सिम्टम आता है इशू का या डिज़ीज़ का, उस तरीके से जो माँ माँ बाप हैं वो हमें बता रहे होते हैं बच्चों ने ये कर दिया, बच्चों ने वो कर दिया, बच्चों ने ऐसे कर दिया, वैसे कर दिया। वो जो उसके पीछे issue, main issue, actual issue है वो ये है। और वो क्या था घर जो है एसेंशली दीन के में भी जब बात की जाती है, घर home is supposed to be that utmost place of comfort, वो जगह जहाँ सबसे ज़्यादा सुकून, मतलब कि आप जो हस्बैंड काम करके आता है तो वही बात स्पाउसेस के हवाले से भी कही गई है कि वो अपनी बीवी को देख एकदम से वो ट्रैंक्विलिटी फील करता है। तो वो बच्चे देख रहा है, खुश बच्चे देख रहा है, जो जो बीवी घर पे है उसका काम ये है कि वो एक इन्वायरमेंट, कंफर्टेबल सा इन्वायरमेंट बनाए अपने हस्बैंड के लिए, ताकि वो जब थक के आता है तो वो भी फील करे अच्छा, कंफर्टेबल करे, और वो आपस में उनका रिश्ता एक अच्छा ऐसा होना चाहिए कि वो एक दूसरे से कंफर्टेबल फील करें, बच्चे जो हैं वो कंफर्टेबल माँ बाप के साथ फील करें। ये जो कंफर्ट का, जो ट्रैंक्विलिटी या सेरेनिटी का कॉन्सेप्ट है वो होम में बहुत ज़्यादा कहा जाता है, होना चाहिए। लेकिन आजकल के घरों में तो ऐसे होता नहीं है। आजकल के घर बल्कि ऐसी जगह है जहाँ से आप भागना चाह रहे होते हैं। तो क्योंकि एक जो बहुत कॉमन इशू कहा जाता है, जो बहुत ज़्यादा आजकल स्पेशली मुझे माएँ या मैसेजेस कर रही होती हैं या आ, मेरे साथ मीटिंग्स कर रही होती हैं या कॉल करके मुझे कह रही होती हैं, बच्चों की Energy नहीं ख़त्म होती, बच्चों ने पागल कर दिया है, चीज़ें तोड़ देते हैं, सोफों पे भाग रहे हैं, घर का सत्यानाश फेरा हुआ है, मैंने तो डेकोरेशन पीसेस ही रखने छोड़ दिए हैं, मैंने तो ये करना छोड़ दिया, घरों की वॉल्स जो भरी हुई होती हैं उन्होंने पेंसिल से भरी हुई होती हैं, क्रेयॉन से भरी होती हैं, माएँ सर पकड़ के बैठी होती हैं कि अब हम क्या करें। बच्चों को जब आपने एक ऐसी जगह पे बंद कर दिया जहाँ के एक, आप इसको ऐसे समझें, एक पौधा है, आप पौधे को घर लाते हैं, अब पौधा जो है उसको क्या चीज़ें कहा जाता है कि चाहिए ग्रो करने के लिए? सनलाइट चाहिए, उसको पानी देना है, उसकी वो खाद है जो कि डालनी है उसके अंदर, एक अच्छी सी जगह पे वो उसका टेम्परेचर, एक कंफर्ट कंफर्टेबल सा टेम्परेचर होना चाहिए, ऑब्वियसली जल ना जाए या बिल्कुल ही ठंडी जगह ना हो जहाँ के ऑब्वियसली फ्रिज में तो आप नहीं रखेंगे, ऐसी जगह पे ना रखें तो पौधा जो है वो ब्लॉसम करेगा, उसके अंदर कोई फ्लावर है या कोई भी उसके अंदर कुछ उगना है वो बड़ा ज़बरदस्त उगेगा। इसी तरीके से बच्चा जो है उसकी नीड्स हैं कुछ, बच्चे ने जब ग्रो करना है और अच्छी तरीके से ग्रो ग्रो करने को तो कुछ भी ग्रो कर जाए, लेकिन अच्छी तरीके से ग्रो करना है तो आपको वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करना ज़रूरी है। उसमें वो इन्वायरमेंट जहाँ के वो भाग सके, जहाँ पे वो दरख्तों पे चढ़ सके, अपनी Energy ड्रेन कर सके। और मैं हमेशा ये कहती हूँ, जब मेरी बात होती है माओ से, वो कहते हैं कि बच्चे ना सोते हैं ना नैप लेते हैं, छोटे छोटे बच्चे, दो दो साल के बच्चे, वो नैप भी नहीं ले रहे, जो रात को वो पागल कर देते हैं, माँ बाप गिरे पड़े होते हैं, वो बच्चे सोने को तैयार नहीं होते, पूरा दिन छलांगे मारे होते हैं। जैसे <laughs> मुझे याद है कि मैं जब छोटी थी तो एक गेम होती थी, गेम भी थी शायद कि कार्टून में, कार्टून का मुझे नहीं याद, गेम का वो सेगा की गेम्स आई थी, उसमें सोनिक था, अब वो सोनिक the hedgehog था शायद उसका नाम पूरा, लेकिन सोनिक कहा जाता था उसको, और वो ऐसे करके भाग रहा होता था वो गेम में। तो अक्सर औक़ात मुझे जब हंसी आ रही होती है मैं कहती हूँ बच्चे भी ऐसी तरीके से भाग रहे होंगे जैसे कि सोनिक है। तो इसी तरीके से होता है, बच्चे जो हैं उन्होंने माँ बाप को पागल किया हुआ है और माँ बाप की Energy ज़ीरो हो जाती है और बच्चे जो हैं उनकी Energy ख़त्म ही नहीं होने का नाम ले रही। तो माँ बाप परेशान होते हैं कि इनकी Energy कैसे ड्रेन की जाए। अब वो coming back to the construction और जो साइकोलॉजी या चाइल्ड डेवलपमेंट और पेरेंटिंग के हवाले से एक रिलेशन है, घरों को इस तरीके से बनाना चाहिए था जहाँ कंस्ट्रक्शन कम हो और खेलने की जगह बच्चों के, अगर आप बच्चों वाले हैं, आपके छोटे बच्चे हैं, बड़ों का चले बेशक इतनी बड़ी जगह नहीं चाहिए जैसे छोटों को चाहिए एक्सप्लोरेशन के हवाले से, एक चैलेंजेस के हवाले से, एडवेंचर के हवाले से, लेकिन एक छोटी जगह ऐसे नेचर का जो पार्ट है आपकी लाइफ में वो ज़रूर होना चाहिए। एक आराम सुकून की जगह जहाँ बच्चे जो हैं वो आराम से बैठ के खेल भी सकें, कुछ बाहर दरख्त के नीचे बैठना है उन्होंने, दरख्तों के ऊपर चढ़ना है उन्होंने, बारिश हो रही है तो बारिश में खेलना है, ये सारा कुछ उनकी अपब्रिंगिंग, उनकी डेली रूटीन का हिस्सा होना बहुत ज़रूरी है। इसमें बहुत लर्निंग है उनके लिए। पहले भी मैंने बात की थी कि बेहतरीन आप बच्चों के लिए टॉयज़ क्या हैं, उसमें नेचर की बात हुई थी। बच्चों को मिट्टी के साथ खेलने का शौक़ है, बच्चों को रेत के, अब आप घर में यहाँ मिट्टी का सैंड बॉक्स बना के बेशक रखते हैं, जब उसने गंद मचा के कारपेट पर गिराना शुरू करना है तो चीखना आपने, और इतना ये ज़्यादा रिलेशन है, it's it's a big huge topic, लेकिन इतना ज़्यादा रिलेशन है क्योंकि when I have talked about कि माओ को गुस्सा क्यों ज़्यादा आता है, इस वजह से भी आता है क्योंकि माँ का काम बढ़ता चला जा रहा होता है, बच्चा जो है वो माँ के सर पे है, आखिर में माँ फटती है, गुस्सा करती है तो चिल्लाती है बच्चों पे, तो ना आप वो इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर सके जहाँ के बच्चे ने ग्रो करना था, और rather what you have done is कि आपका जो गुस्सा है वो बच्चे पे निकलेगा और वो नेगेटिव पेरेंटिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर आप घर एक ऐसी जगह बनाना चाहते हैं, if you thinking about right now कि मैं कैसी जगह पे घर बनाऊं बच्चों के लिए जहां उनकी अच्छी ग्रोथ हो सकती है, या मैं किस तरीके का, आपने कंस्ट्रक्शन में ज़्यादा पैसे हैं, आप कंस्ट्रक्शन में पैसे कम लगाएं, आप कम पैसे कंस्ट्रक्शन में लगाएं और कम आप रूम्स इतने बड़े बड़ों को क्या ज़रूरत है। बड़े रूम तो तब बनाए जाते हैं ना जब आपने वहाँ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना है। अगर आपको पता है कि बच्चों ने बाहर जाके खेलना है, आके उन्होंने सोना है अंदर, या उन्होंने थोड़ा सा चलो पढ़ने के हिसाब से अगर आप चाहती हो थोड़ा Home schooling कर रही है, एक स्टडी टेबल हो, स्टडी कॉर्नर हो, एब्सोल्युटली किया जा सकता है। लेकिन इतने बड़े बड़े थिएटर्स हैं घरों में, इतने बड़े बड़े ड्राइंग रूम्स हैं घरों में, जो टी वी रूम्स हैं घरों में, अगर ये सारी चीज़ें बाहर की हमारे पास फैसिलिटीज़ अवेलेबल हों, रिसोर्सेज अवेलेबल हों, तो हम इन चीज़ों पर रिलाई कम करेंगे। तो इसी तरीके से कंस्ट्रक्शन के हवाले से अगर मैं कहूँ, या जो ये एक कंप्लेंट आती है कि बच्चों की Energy ड्रेन नहीं होती, वो इस वजह से नहीं ड्रेन होती क्योंकि आप उनको गलत तरीके से रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे ही हम जानवरों को देखते हैं जो केजेस में डाले गए होते हैं ज़ूस में, आप ज़ू वाला जानवर देखें और आप किसी जंगल वाला जानवर देखें तो देखें उन दोनों की Energy में कितना फ़र्क होता है और सेहतों में क्या फ़र्क होता है। तो बच्चा भी जो है वो बाहर नेचुरल इन्वायरमेंट में, ओपन इन्वायरमेंट में के लिए बना था कि उसको भागना है, खेलना है, और उसमें इतनी लर्निंग है उसकी कि आप हैरान रह जाएंगे। और मेरे पास, बल्कि अब ये वीडियो लंबी होती चली जा रही है, मेरे पास ऐसी एग्जांपल्स हैं। रिसेंटली मुझे किसी ने रीच आउट किया और कहा कि आ, मेरे बेटे के हवाले से कि इसकी कोई ऐसी, उसने उन्होंने कुछ ऑब्ज़र्व की, कोई लर्निंग जो कि कहते हैं कि इस उम्र में आ, नहीं होती, बहुत आगे जाके, बहुत बड़ी उम्र में आके वो लर्निंग या वो कॉन्सेप्ट डेवलप होते हैं, तो इसकी कैसे हुए हमें। तो मैंने यही कहा कि मैंने कभी उसको बैठा के पढ़ाने की कोशिश नहीं की, लेकिन वो हम खेल कूद में अक्सर औक़ात पढ़ रहे होते हैं तो उसमें माशाल्लाह उसको कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर है, उसका दिमाग बहुत तेज़ है माशाल्लाह से।
तो ये बच्चों में आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा कि उनकी ग्रोथ और फोकस और अंडरस्टैंडिंग और लर्निंग और कॉन्सेप्ट की एबिलिटी सारा कुछ कितनी ज़्यादा मैसिवली इन्हांस और इम्प्रूव करती है अगर हम उनको वो इन्वायरमेंट दें जो ओपन है, जो खुला है, जो भागने की जगह, और Energy वहीं ड्रेन होगी उनकी जब वो साइकिल्स कर रहे हैं, भाग रहे हैं और रेस कर रहे हैं और वो फुटबॉल खेल रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, बैडमिंटन खेल रहे हैं और वो हर तरह की छलांग ऊंच ऊंच नीच होती है, पकड़ पकड़ाई होती थी, हमने बड़े बचपन में जो सारी गेम्स खेली हुई हैं, दरख्तों पर चढ़ रहे हैं और गिर रहे हैं और चोटें भी लग रही हैं लेकिन उनमें भी सीख रहे हैं। वो सारा कुछ जब हो रहा होगा तो रात को बच्चा थका हारा घर आएगा, खाना खाएगा और सो जाएगा। और जब वो सोएगा तो आप भी थकेंगे नहीं और आप भी नहीं चलाएंगे। जब आप भी उसके साथ खेल रहे हैं आप भी बेहतर फील करेंगे, आपको भी गुस्सा नहीं चढ़ेगा, आप भी फुलफिल फील करेंगे, आप भी सेहत आपकी बेहतर होगी, उसकी भी होगी। बेशुमार फ़ायदे हैं इसके। तो कंस्ट्रक्शन का पेरेंटिंग पे बहुत असर होता है। जगह ऐसी इन्वायरमेंट प्रोवाइड करें जो बच्चों के लिए, कहते हैं कि बच्चों के लिए कंड्यूसिव होनी चाहिए, डेवलपमेंट के लिए कंड्यूसिव होनी चाहिए। तो आप प्लीज़ इसी तरीके का, अगर आप if you are thinking about it कि what kind of home suits your family, suits you, so please ये सारी चीज़ें जहन में रखते हुए इस पर रिसर्च करके, बहुत और चीज़ें इसमें हैं, बहुत और फैक्टर्स भी इसमें आते हैं, लेकिन ये मैं इस पर बात करना चाह रही थी क्योंकि it's related to बच्चों की Energy. बच्चों की Energy ड्रेन करने का ये बेहतरीन तरीका है। और अगर आपके पास फॉर इंस्टेंस नहीं है वो रिसोर्सेज, अगर आप बन गया घर नहीं है, then go to the parks, go for cycling, make them join clubs, करने दें उनको, उनको भाग दौड़ करने दें, घरों में बंद ना करें। आप भी पागल होंगे, वो भी पागल होंगे, वो आपको पागल करेंगे, आप उनको पागल करेंगे, आखिर में किसका फ़ायदा? किसी का नहीं। So I hope this helps. Please please अपने घरों में, प्लीज़ अपनी रूटीन्स में, प्लीज़ अपनी पेरेंटिंग में इस चीज़ को शामिल करें। उनकी Energy अच्छी जगह पे इस्तेमाल करें, ड्रेन ना करें। जब बड़े होंगे आप कहेंगे लेज़ी है, बहुत कुछ करता नहीं है, you are the one to blame, nobody else. Thank you.